अक्षु कुमार की फिल्म हाउसफुल 4 एक बार फिर से सुर्ख्यों में है फिल्म को लेकर करीबन 100 फीमेल डांसर्स ने छेर चार का आरोप लगाया है और केस सर्च कराया है तो आखिर किस पर लगाया है 100 डांसर्स ने छेर चार का आरोप क्या है फिल्म से जोड़ा आप ये नया मामला आएए जानते हैं अक्षर कुमार की फिल्म हाउसफुल फोर पर एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही है अब देखे ना तनुश्री दत्ता ने मीटू कैमपेंग के तहट एक्ट नाना पाटिकर बर सेक्शल हरासमेंट के आरोप लगाए उसका यसर ये हुआ कि नाना को फिल्म के आधी शूटिंग से ही बाहर होना पड़ा और ये मामला शान भी नहीं हुआ कि फिल्म डेरेक्टर साजित खान पर भी कई महिलाओं ने इस सेक्शल हरासमेंट के आरोप लगा दिये जिसमें विपाशा बसू दिया मिर्जा जैसी अक्टरस तक के नाम शामिल है नाना पाटिकर के बाद डेरेक्टर साजित खान को भी फिल्म छोड़नी पड़ी हाउसफल 4 के अक्टर अक्षे कुमार को भी सामने आकर बयान देना पड़ा कि जब तक साजित खान और नाना पाटिकर पर मामला साफ नहीं हो जाता ये दोनों फिल्म का हिस्सा नहीं रहेंगे कुछ दिनों तक फिल्म की शूटिंग लटकी रही फिर साज़त खान की जगा हाउसफुल 3 के असिस्टन डिरेक्टर फरहाद साम जी को हाउसफुल 4 की कमान सौपी गई और नाना पाजिकर के रोल के लिए राणा दगुपती को लिए जाने की बात सामने आ रही है राणा के लावा फिल्म में अन्रिकपूर और संजिदत का दाम भी सामने आया हाउसफुल की गाड़ी पट्री पर आही रही थी कि एक बर फिर से फिल्म को लेकर एक शौकिंग न्यूस सामने आई है खबर है कि 100 से जादा डांसर्स ने पुलिस में छेड़ चाड़ का केस दर्च करवाया है जी हाँ अब इस फिल्म की शूटिंग के दौरान एक और बवाल खड़ा हो गया है मामला इतना बढ़ गया कि 100 से जादा डांसर्स ने पुलिस टेशन में आरोपियों के खिलाफ F.I.R. दर्च करवाई है जानकारी के मताबिक हाउस फूल 4 फिल्म की शूटिंग के दौरान डांसर्स ने आरोप लगाए है कि कुछ लोग जबरदस्ती सेट पर खुसाए और महिला डांसर्स के साथ छेड़चाड करने लगे इस मामले में दो लोगों का नाम सामने आया है जिसमें इसे एक आरोपि का नाम पवन शेटी बताया ज़ा रहा है फिल्हाल पुलिस इस मामले की जाच कर रही है महिला ने ये बताया कि सेट पर हुई छेड़चाड की समय अक्षी कुमार और रितेश दोनों सेट पर मौझूद थे और खुद अक्षे ने ही महिला से कहा कि वो इस मामले को पुलिस के सामने लेकर के जाए उन्हें बुलाए और फिर अपना बयान दर्श करवाए अब देखते हैं कि आगे क्या होता है ब्यूरो रिपोर्ट आईविसी 24